मैहर जुले के अमदरा थानांतरगत कुसेडी गाउ में होई हत्या की गुत्थी पुलस ने 24 घंटे के अंदर सुर जारी आरोपी बेटे को गरतार कर सलाखों के पीछे भेज दिया गया है बेटे ने पोश्टास में खूलासा किया है कि पीता बहु बेटे को अलग करना चाहता था इसलिए उसकी हत्या कर दी और उसने आरोपी राम सुरेश कुश्वाहा पिता चूहन कुश्वाहा के खिलाप बेटे शनिवार की रात हत्या का अपराद पंजिबत किया था बताया जाता है कि बिते शनिवार की रात मैहर में दिल दहला देने वाला मामला सामने आया था जहां एक कल यूगी पुत्र अपने ही पिता की जान का दुश्वपन बन गया और डंडे से पीट-पीट कर पित्या को मौत के घाट उतार दिया दरसल पूरा मामला जिले के अंदरा थाना शेत्र के परसवारा का है जहां देर रात संदिक्द परसुतियों में 70 वर्षिय बुजुर्ग छोहन कुश्वाहा की लाश घर में पड़े मिले थे जब ग्रामीडों को शब की जनकारी लगी तो पूरे इलाके में हड कांप मच गया सूचना के बाद मौके मर पहुंची अंदरा पुलस शब को कबजे में लेकर मर्ग कायम करते हुए मामले की जाज में जूट गई कुछी घंटे में पुलस ने हट्या के कारण का पदा कर लिया था बताया कि आया खेंग मिलतक के बेटे इराम सुरेश और फिल लालू कुश बहान ही डंडे से पीट पीट कर अपने पिता को मौत की घाट उतारा है हत्या की मुख वज़ा परिवार को अलग करने की मनशा बताय जा रही है पताया जाता है कि पिता पुत्र में अक्सर इस बात को लेकर बिवाद होता था गटना से पहले भी इसी बात को लेकर बहस हो रही थी थाना प्रभारी संजय दुवे ने बताया कि आरोपी को गाओं से पकड़ा गया और पूश्थास में उसने अपना जर्म कबूल लिया है